हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 14.2 का Question number 1। तो Question number 1 क्या कहता है, draw a line segment of length 7.3 centimetre using a ruler. Ruler कहते हैं स्केल को। स्केल का इस्तेमाल करके हमें इस लेंथ की एक लाइन सेगमेंट बनाना है। तो लाइन सेगमेंट बनाने के लिए सबसे पहले हम एक लाइन बना लेते हैं इस तरह से, ठीक है। इस तरह से हम एक लाइन बना लेंगे हमेशा, और इस लाइन के ऊपर हम जो है वो लाइन सेगमेंट बनाएंगे। तो यहाँ पे लाइन हमने बना ली। अब इसके ऊपर हमें 7.3 का लाइन सेगमेंट बनाना है। तो हम पहले क्या करेंगे, एक पॉइंट ले लेंगे इस साइड में, उस पॉइंट का हम नाम ले लेते हैं ए, क्योंकि इसमें ए नाम तो दे नहीं रखा है, तो हम यहाँ पे ए बी मान लेते हैं इसकी लाइन सेगमेंट की लेंथ, ठीक है। तो ये हमारा नाम हो गया ए बी। अब यहाँ पे जहाँ पर ए रखा है ना, जहाँ पर ये ए पॉइंट है, यहाँ पे हम ज़ीरो रखेंगे और उसके बाद में 7.3 तक जाएंगे। अब ये 7 है, इसके प-, अंदर जो है ना ये छोटे-छोटे जो नंबर दे रखे हैं ये हमारे होते हैं मिलीमीटर, यानी ये जो पॉइंट के बाद नंबर होते हैं उतना चलना होता है। तो ये 7 हो गया, 7 के बाद कितना चलना है 3, तो अंदर देखेंगे 1 2 3, तो ये 3 आ जाएगा यहाँ पे, ये हो गया बी। तो ये हमारी हो गई line segment A B. Question समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।